किसान भाई इस समय काफ़ी व्यस्त हैं और इसी व्यस्तता के चलते हुए गेहूँ की फसल में एक काफ़ी भयानक कीट लगता है जो गेहूँ की उपज को काफ़ी अधिक हानि भी पहुंचाता है। तो कौन सा कीट है, कैसे हम नियंत्रण करेंगे और क्या-क्या नुकसान पहुंचाता है, आज की वीडियो में हम इसी पर डिस्कस करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश, आप देख रहे हैं strkheti। दोस्तों इस कीट को आप माहू नाम से जानते हैं और माहू यदि हमारी फसल में, खासतौर से गेहूं की फसल में जो लगता है वो इसी टाइम पर लगता है जब बालियां निकल चुकी होती हैं। निकलने की अवस्था में भी कभी-कभी ये लगा हुआ दिखाई पड़ता है, क्योंकि जब ठंडक का मौसम यानी कम टेम्परेचर से थोड़ा टेम्परेचर बढ़ता है और धूप अच्छी निकलती है तो उसी टाइम ये कीट हमारी फसल में लगना चालू हो जाता है। अब गेहूं के अतिरिक्त सरसों जैसी फसल, उसमें भी ये कीट लगता है और काफ़ी अधिक हमको हानि पहुंचाता है ये, क्योंकि हमारी फसल का उत्पादन ये काफ़ी अधिक कम कर सकता है। कम कैसे करता है, पहले दोस्तों यहाँ पर हम उसी को बता रहे हैं, उसके बाद हम बचाव के उपाय भी आपको बता रहे हैं। तो जो ये दोस्तों माहू लगता है, आप देखते होंगे कि पत्तियों पर भी ये चिपका रहता है और बाली पर भी चिपकता है और इसके अतिरिक्त जो है आपको ये तने पर भी लगा हुआ दिखाई पड़ता है। कभी-कभी ये किसी खेत के एक कोने में लगा हुआ दिखाई पड़ता है, जिधर पेड़ पौधे अधिक हैं उधर से ही शुरुआत होती है, और कभी-कभी ये पूरे खेत में लग जाता है। आपने देखा होगा कभी ऐसा टाइम आता है जब आपके खेत में मात्र एक दो माहू लगे हुए दिखाई पड़ेंगे, कहीं एक पौधे पर एक दो माहू चिपके हुए दिखाई पड़ेंगे, लेकिन ये धीरे-धीरे काफ़ी अधिक संख्या में बढ़ जाते हैं। तो शुरुआती अवस्था में जब देखें तभी आप इसका नियंत्रण कर लें, क्योंकि ये बाद में काफ़ी अधिक नुकसान पहुंचाता है। पत्तियों पर फिर चाहे लगा हो, चाहे तने पर लगा हो, चाहे बालियों पर, ये सभी तरह से नुकसान पहुंचाता है। और ये पत्तियों पर है तो धीरे-धीरे बालियों और तने पर भी ये चिपकना चालू हो जाता है, और ये तने से है तो धीरे-धीरे ये ऊपर के पूरे भाग पर ये कुछ इस प्रकार से चिपक जाता है। तो इससे नुकसान क्या होता है, यदि तने पर ये रहता है तो तने के माध्यम यानी जड़ों के माध्यम से जो पौधा इस समय पोषक तत्व लेता है, जिससे दाने का भराव अच्छा हो, तो तने में जो पोषक तत्व तने के माध्यम से बाली तक पहुंचते हैं तो वहां पर ये रस को चूस जाता है, यानी उन पोषक तत्वों को चूस जाता है और बाली तक पहुंचने ही नहीं देता है। उसी तरह जैसे ये बाली में जो चिपका होता है तो जो थोड़ा बहुत तत्व यदि पदार्थ कोई है वो बालियों तक पहुंच भी जाते हैं तो ये बालियों को भी चूस जाता है। और कभी-कभी परागण के स्टेज में जो फूल की अवस्था होती है उस समय माहू लग जाता है तो परागण की क्रिया को भी प्रभावित करता है। इसके साथ साथ जो पत्तियों पर माहू चिपका होता है तो पत्तियों पर ये पूरी तरह पत्तियों पर फैल जाता है और जिसके कारण जो है ये एक चिपचिपा पदार्थ छोड़ता है, और चिपचिपा जब पदार्थ छोड़ता है तो ये रस को यानी पत्तियों में जो क्लोरोफिल होती है, जो हरा भाग होता है, उस रस को ये चूसता है, जिससे पौधा कमज़ोर हो जाता है और भोजन बनाने की जो पत्तियों के माध्यम से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से होता है, वो भोजन सही ढंग से नहीं बना पाता है। जिससे जब आप देखते हैं कहीं दूर एक कोने पे खड़े होकर के तो खेत आपको कुछ इस प्रकार से हल्का पीला दिखाई पड़ता है और खेत में जाने के बाद तो आपको पता ही चल जाता है कि आखिर हमारे खेत में नुकसान पहुंचाने वाला कीट माहू लग ही गया है। तो पत्तियों में लगा हो, चाहे बालियों पर लगा हो, चाहे तने पर लगा हो, ये रस को चूसता है, जो पोषक तत्व पौधा चाहे पत्तियों के माध्यम से भोजन बनाने में ले रहा हो या जड़ों के माध्यम से बालियों तक पहुंचाने का कार्य कर रहा हो या बाली में जो पोषक तत्व हैं उनको भी ये चूस करके ख़राब कर देता है, जिससे दाने की क्वालिटी काफ़ी ख़राब होती है, दाना पतला रह जाता है, क्योंकि जो पोषक तत्व इस समय होते हैं वो पहुंचते ही नहीं हैं बालियों में, दाने तो अच्छे भरेंगे कहाँ से। तो ये इस तरह से नुकसान पहुंचाता है, जिससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान गेहूं की फसल को भी ये पहुंचा सकता है। तो जब भी आपको अपने खेत में माहू लगा हुआ दिखाई पड़े, चाहे एक दो लगा हो चाहे ज़्यादा लग गया हो, आपको इसके तुरंत उपाय करने चाहिए। अब उपाय में किसान दोस्तों, बहुत से किसान भाई बहुत तरह की दवाओं को यूज कर देते हैं, जबकि उनका कार्य कुछ दूसरा रहता है, लेकिन वो यूज माहू नियंत्रण के लिए कर देते हैं, जिससे माहू तो कंट्रोल हो जाता है, लेकिन जो दाने का भराव है वो भी प्रभावित होता है, क्योंकि वो इन प्रोसेस को, जो परागण की क्रिया और दाने की भराव की क्रिया को, उसको भी नुकसान पहुंचाता है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली चीज़ है, जो आप दवाएं ले रहे हैं उसमें लास्ट में थिन या थ्रिन नहीं लगा होना चाहिए, क्योंकि थिन या थ्रिन वाली दवाओं को यदि आप स्प्रे करते हैं तो माहू तो बहुत अच्छी तरह से तुरंत कंट्रोल हो जाएगा, लेकिन ये परागण की क्रिया को और भोजन बनाने की प्रोसेस को भी ये कमज़ोर पहुंचा करता है। इसलिए जो दवाएं आप लें तो सबसे अच्छी दो दवाओं को यहाँ पर हम बता रहे हैं, इन्हीं को लेकर के आपको स्प्रे करना है। इधर उधर की फालतू दवाओं को या फालतू डोज में आपको स्प्रे नहीं करना है। एक दवा आती है दोस्तों इमिडाक्लोप्रिड, तो इमिडाक्लोप्रिड को आप स्प्रे कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी दवा है। और इमिडाक्लोप्रिड की जो 17.5 परसेंट आठ परसेंट की दवा आती है, इसी को आपको लेना है। 100 से 150 एम एल मात्रा लेकर के आप स्प्रे कर देंगे तो माहू जैसे कीट को आसानी से अपने गेहूं की फसल से बचाव कर पाएंगे। दूसरी दवा आती है थायोमिथैक्सम। थायोमिथैक्सम जो दवा आपको लेनी है या तो 25 परसेंट वाली लेनी है या 30 परसेंट वाली। 25 परसेंट डब्ल्यू पी की जो मात्रा आती है इसकी आपको 200 से 250 ग्राम मात्रा लेकर के अपने खेत में स्प्रे कर देना है। यदि माहू अधिक लगा है तो थोड़ी बहुत डोज आप बढ़ा सकते हैं, वैसे नॉर्मली डोज आपको यही यूज करना है। और देखेंगे कि 4 से 5 दिन में माहू आसानी से आपकी गेहूं की फसल से दूर हो चुका है, यानी मर जाएगा। अब इसकी जो 30 परसेंट की मात्रा आती है वो 150 से 200 ग्राम की मात्रा के बीच में ही रखना है। ये एम एल में आती है तो 150 से 200 एम एल के बीच में ही मात्रा रखनी है, उससे अधिक मात्रा आपको नहीं रखनी है और उसका स्प्रे कर देना है। स्प्रे करते समय 150 लीटर पानी आपको ज़रूर लेना है। एक दोस्तों और दवा आती है जिसका नाम है इमामेक्टिन बेंजोएट। इमामेक्टिन बेंजोएट वैसे तो ये दूसरे चीज़ के लिए बनाई हुई है, लेकिन यदि आप इसको भी यूज करें तो इससे भी माहू काफ़ी अच्छी तरह से कंट्रोल हो जाएगा और इसकी मात्र 100 ग्राम मात्रा आपको एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहेगी और इसका भी आप स्प्रे करके माहू जैसे कीट को आसानी से आप नियंत्रण कर सकते हैं। और यदि आपके खेत में माहू नहीं लगा होगा गेहूं में तो इस तरह के जो दाने के भराव की प्रोसेस होती है वो प्रभावित नहीं होगी, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया प्रभावित नहीं होगी, जिससे पौधा अच्छी तरह से भोजन बना पाएगा और जो परागण की प्रोसेस होती है वो भी काफ़ी अच्छे से होगी और पैदावार आपकी जो कम होने वाली है तो वो नहीं होगी और आप अच्छी गेहूं से उत्पादन भी ले पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इस जानकारी से काफ़ी अधिक हेल्प मिलेगी। इसलिए दोस्तों यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यदि आप चैनल पर पुराने हैं और बेल आइकन नहीं दबाया है तो बेल आइकन भी दबा लीजिए, क्योंकि अच्छी-अच्छी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मैं देता रहता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।